संदीप महिश्वर या विवेक बिंद्रा के 24 विवाद के आच अब सोशल मीडिया तक पहुँच गई है लोग हैश्टेक के साथ अपने बात रख रहे हैं वो अपने अपने अनुभव शेयर कर बता रहे हैं ये पूरा विवाद उस वक्त शुरू हुआ जब 9 दिन पहले महिश्वरी ने अपने यूटूब चैनल पर एक वीडियो अप्लोड किया वीडियो में दो लड़के बताते हैं कि उन्होंने एक बड़े यूटूबर से कोर्स खरीदा था लेकिन उन्हें इसका कोई फायदा नहीं हुआ वो बिस्निसमैन की बज़ाए सेल्समैन बना रहे हैं एक लड़के ने कोर्स को 50,000 रुपे और दूसरे ने 35,000 रुपे में खरीदने की बात कही इन्होंने कहा कि इनसे प्रोड़क्ट की तोर पर कोर्स आगे और लोगों को बेचने के लिए कहा जाता है कि सब एक मल्टी लेवल मार्केटिंग की तरह है इस पर संदीप महिश्वरी हराने जटाते हैं और कहते हैं कि यह तो बड़ा स्कैम है इसे रोका जाना चाहिए वो इसके बाद यूटूब कम्यूटी पर पोस्ट कर कहते हैं कि उन पर वीडियो हटाने का दबाब डाला जा रहा है कुछ लोग उनके घर भी आये हैं लेकिन वो इसे नहीं हटाएंगे फिर क्या विवेग बिंद्रा ने यूटूब कम्यूटी पर पोस्ट कर संदीप महिश्वरी के खिलाव फैक्शन लेने की बात बोल डाली इसके बाद महिश्वरी ने कुछ ट्वीट और किये फिर विवेक बिंद्रा ने एक फीडियो अप्लोड कर संदीप महिश्वरी को जवाब दिया इन सब के बाद एक दिन पहले संदीप महिश्वरी ने भी एक फीडियो अप्लोड किया है इसमें वो विवेक बिंद्रा को जवाब देते दिख रहे हैं इसमें वो कहते हैं कुछ लोगों को लग रहा है कि ये लड़ाई मेरे और विवेग बिंद्रा के बीच है उन्हें भी ऐसा ही लगता है लेकिन ऐसा नहीं है ये लड़ाई वास्तव में सच और छूट की है सही और गलत की है स्कैम ये है एक प्रोड़क्ट है आपको पसंद नहीं लेकिन आपने खरीद लिया फिर आपसे कहा चा रहा है कि अगर पैसा वापिस चाहिए तो अपने जैसे चार लोगों को बेचो अपने इस वीडियो में महिश्वरी ने विवेग बिंद्रा पर खुल कर बात की उन्होंने उनके नाम की आगे लगने वाले डॉक्टर से लेकर दस दिन में एबिये कराये जैसे कि कोर्स तक लगबक सभी मुद्दों पर बात की साथ ही ऐसे लोगों से भी बात की जिन्होंने उनका कोर्स खरीदा था उन्होंने अपने वेडियो के के अप्षिन में लिखा हैश्टेग स्टॉप विवेट पिंतरा इसके बाद उन्होंने लोगों से सोचल मेटिया पर भी यही ट्रेंड करने को कहा है